आज में बनाने वाली हूँ आप सबकी फेवरेट रेसिपी हनी चिली पटेटो एंड आप सबको मेरी रेसिपी शुरूर पसंद आएगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी बनाना अनीच चिली पटेटो बनाने के लिए मैंने लिए हुए हैं ये 3 मिरियम साइज के आलू जिनने मैंने अच्छे से वाउच करके रखा हुआ है और अब हम इने सबसे पहले पीलर से पील कर लेते हैं अब इन आलूं को फ्रेंच फ्राइस की शेप में काट लेते हैं और अब हम इने काटते हुए साथ में ही पानी में डालते जाएंगे जिससे हमारे आलू काले नहीं पड़ेंगे यह देखिए हमारे आलू कटके रेडी हो चुके हैं अब हमने यह गैस अन कर ली है और हम पैन को गैस पे चड़ा लेती हैं फूल आच पे इसे एक बॉयल आने के लिए छोड़ देते हैं यह पानी बॉयल हो चुका है और अब हम इसमें डालते हैं एक चमच नमक इसे अच्छे से मिक्स करते हैं और गैस को एकदम लो आँच पे रख देते हैं और तीन मिनट तक के लिए हम इस पानी को उबलने देते हैं तीन मिनट हो चुके हैं हमारे आलू अच्छे से पक चुके हैं अब हम इन्हें स्ट्रेंग कर लेते हैं अब हम आलू को इस प्लेट में डाल लेते हैं और दो मिनट के लिए ठंड़ा होने के लिए रख देते हैं जब तक हमारे आलू ठंड़े हो रहे हैं तब तक हम एक बाउल में लेते हैं दो चमच चावल काटा और दो चमच मैदा आदा चमच नमक भी हम बीच में मिक्स कर लेते हैं और इसका एक अच्छा सा पेस्ट बना लेते हैं थोड़ा थोड़ा पानी डालके हमने बनाना है ना ज्यादा घाड़ा होना चाहिए वो ना ही ज्यादा पतला और अब हमारा ये एकदम स्मूथ सा पेस्ट बनके रेडी हो चुका है अब हम एक पैन में ओयल गरम होने के लिए रख लेते हैं जब तक हमारा ओयल गरम होता है तो हम इन आलू को इस गोल में डाल लेते हैं हमने एक ये करके डालने हैं अच्छे सेने कोट कर लेना है ये हमारा ओयल गरम हो चुका है अब हम गैस को थोड़ा लोग कर लेते हैं और एके करके आलू को इसमें डाल लेते हैं हमें इने हलका हलका ब्राउन करना है हमारे आलू हलके हलके ब्राउन हो चुके हैं और आप हम इन्हें निकाल लेते हैं क्यूंकि हमने इने इक बार फिर से फ्राई करना है इसी तरह से हमने सबी आलू को फ्राई कर लेना है ये हमारे आलू लाइट ब्राउन हो चुके हैं अब हम इने एक बार फिर से ओयल में डालके अच्छे से फ्राई करते हैं उससे क्या होगा कि हमारे आप प्राईटो जो हैं ये टेस्ट में बहुत ही क्रिस्पी होंगे और इनका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा होगा तो इसलिए ये स्टेप आप मिस में ही कीजिए और ये हमारे आलू ब्राउन हो चुके हैं और अब आप देखिए ये कितने क्रिस्पी हैं ये देखिए और अब हम चलते हैं सॉस बनाने की तरफ ये मैंने लिया है डेर चमस खस-खस जिसे मैं गैस पे हलका सा फ्राई करूंगे किस्क्राइब हो चुका है अब हम इसे यहां रख लेते हैं अब मैंने पैन मैंसे एक्स्ट्र ओयल निकाल लिया एक चमस की करीब ओयल इसमें रहने दिया और हम सबसे पहले इसमें डालते हैं दो तीन तुरिया लसन की कि इसमें दो तीन हरी मिर्च जालते हैं और अब हम इसमें डालते हैं प्यास एक बारी कटा हुआ साथ में एक कैपसी कुण इस सब्सक्राइब अच्छे से खलकी आच पर फ्राय कर लेते हैं यह हमारी वेज़ीटेबल्स हलकी हलकी फ्राइब हो चुकी है और आप हम इसमें डालते हैं यह खस-खस और इसे फिर से अच्छे से मिक्स करके खिलाते हुए पकने के लिए रख देते हैं यह हमारी वेजिटेबल्स फ्राइव हो चुकी हैं अब हम इसमें डारते हैं एक चमच से थोड़ा सा कम नमक और इसे एक बार फिर से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और अब हम इसमें डारते हैं 1.5 चमच सोया सॉस अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और साथ में हम डालते हैं 2 चमच टोमेटो चिली सॉस अच्छे से अच्छे से चीनी भी हम साथ में डालेते हैं और ये हमारी वेजिटेबल अच्छे से कुखो चुकी हैं अब हम इसमें डालते हैं आदा गिलास पानी और इस सब वेजिटेबल को एक बार फिर से अच्छे से कुखोने के लिए रख लेते हैं ये हमारी सॉस रेडी हो चुकी है और अब हम ये आलू को इसमें डाल लेते हैं ये एक चमच हनी भी हम इसमें डाल लेते हैं सब को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छी लूका रही है इसकी देखने में कितने अच्छे लग रहे हैं देखिए हमारे हनी चिली पोटेटो बन के रेडी हो चुके हैं अब हम इनकी प्लेटिंग करते हैं ये हमारे हनी चिली पोटेटो बन के रेडी हो चुके हैं और हम थोड़ा सा खस खस डालके इन्हें गार्णिश कर लेते हैं ज़रूर बताईएगा कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और हाँ बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए जिससे आपको मेरी लेटेस रेसिपी की नोटिफिकेशन मिलती रहे हैं